Hello to all my dear students, my name is Sumit Rana. बच्चों आप सभी का हमारे S R B S C classes में एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि हम लोग यहाँ पर B S C third year का जूलॉजी फर्स्ट पेपर लेकर के चल रहे हैं, जिसमें हम लोग पैरासाइटोलॉजी के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। और पैरासाइटोलॉजी के अंतर्गत हमारा एक प्रोटोजोन था जिसका नाम था ट्रिपेनोसोमा गैम्बियंस, ट्रिपेनोसोमा क्रूजाई और ट्रिपेनोसोमा रोडेशियन। ये तीन प्रोटोजोन्स ऐसे थे, या एक ही स्पीसीज हम कह सकते हैं कि स्पीसीज की या एक इंडिविजुअल की तीन ऐसी स्पीसीज थी जो कि क्या कर रही थी, डिजीज कॉज कर रही थी ह्यूमन बींग्स में। ठीक है, ह्यूमन बींग्स में क्या कर रहे थे बच्चों, डिजीज कॉज कर रहे थे। अब बात यहां पर यह आ रही है कि जो डिजीज कॉज हो रही थी उनको हम लोगों ने देख लिया था कि ट्रिपेनोसोमा गैम्बियंस के द्वारा स्लीपिंग सिकनेस हो रहा था, ठीक है, रोडिएशन के द्वारा भी स्लीपिंग सिकनेस हो रहा था, और यहां पर आपने जो ट्रिपेनोसोमा क्रूजाई देखा था उसके द्वारा भी स्लीपिंग सिकनेस लाइक डिजीज हो रही थी। वो हम लोगों ने पूरा कंप्लीट देख लिया है, पूरी सीरीज यूट्यूब के ऊपर आपकी पड़ी हुई है, आप देख लीजिए, ठीक है, अगर अभी तक नहीं देखी है। आज हम लोग एक नया प्रोटोजोन लेकर के आए हैं। इस प्रोटोजोन को एक ही लेक्चर में खत्म कर देंगे, बहुत बड़ा नहीं है, इंपॉर्टेंट बहुत सारा है, इसमें लाइफ साइकिल इसकी पूछी जाती है, जो कि लेक्चर फाइव के अंतर्गत हमारा आएगा, जिसका नाम है Giardia. ठीक है, ये भी एक प्रकार का क्या है बच्चों, प्रोटोजोन है, ये भी एक प्रकार का प्रोटोजोन है। तो फटाफट हेडिंग डाल दीजिए बिना किसी के समय गवाए। और आपको मैं बता दूं कि इन सारे लेक्चर्स जो मैं यहां पर अपलोड कर रहा हूं, ठीक है, जितने भी लेक्चर मैं यहां पर डाल रहा हूं आप लोगों के बीच में, ये सभी की जो पीडीएफ फाइल है वो आपको आपके टेलीग्राम ग्रुप पे मिलेगी। टेलीग्राम ग्रुप जाकर के आप सर्च कर लीजिए, टेलीग्राम लोड करिए, फिर वहां पर सर्च ऑप्शन में जाकर सर्च कीजिए S R B S C classes, आ जाएगा, ज्वाइन कर लीजिए फटाफट, जितनी जल्दी हो सके ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारा पीडीएफ फाइल, बहुत सारा नोट्स वहां पर आप लोगों को फ्री में मिलने वाला है। और एक अपडेट भी आने वाली है आप लोगों के बीच में बहुत जल्दी, तो बड़ा मजा आएगा क्योंकि अब काम चालू हो चुका है। आपको मैंने पहले ही बता दिया था कि जब सत्र हमारा स्टार्ट हुआ था, नया सत्र दो हज़ार तेईस स्टार्ट हुआ, तभी मैंने बोल दिया था कि यूट्यूब के ऊपर बहुत सारी वीडियोस आप लोगों को मिलने वाली हैं। इवन फ्री क्लासेस में यहाँ पर मैं सारा कंटेंट अवेलेबल कराने वाला हूँ बीएससी से रिलेटेड। तो एक बहुत बड़ी बात है अपने में, लेकिन यह है कि समय की सीमा कम है और काम बहुत है, इस वजह से काम करने के लिए यहाँ पर दिन और रात मेहनत करनी पड़ रही है। अपना भी काम देखना पड़ रहा है, ऑफलाइन क्लासेस भी देखनी पड़ रही है और आप लोगों को भी देखना पड़ रहा है। तो यूट्यूब के ऊपर तो मैं पूरा कंटेंट डालने, डालने वाला हूं, लेकिन एप्लीकेशन जो हमारा है उस पर जितने भी क्लासेस हैं या जितनी भी वहां पर कोर्सेज हैं उन पर एक बहुत बड़ी अपडेट आने वाली है, उसके लिए थोड़ा वेट कीजिए, आजकल में आपके बीच में आ जाएगी। चलिए, तो पीडीएफ फाइल के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइए। हमारा टेलीग्राम ग्रुप है S R B S C classes के नाम से। अगर आप सर्च करके नहीं जुड़ पा रहे हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप देखिएगा टेलीग्राम का लिंक पड़ा होगा, उस पर क्लिक करिएगा और डायरेक्ट जुड़ जाइएगा। वहां पर आपको सारी पीडीएफ फाइल अवेलेबल हो जाएंगी, इससे रिलेटेड जितनी भी क्लासेस चलेंगी उनसे रिलेटेड। ठीक है।
चलो तो हेडिंग डाल दो Giardia. और Giardia में सबसे पहले हमें इसका दो नंबर का क्वेश्चन सॉल्व करना है, ठीक है। दो नंबर का क्वेश्चन सॉल्व करना है, कौन सा? इसका क्लासिफिकेशन, इसका सिस्टमेटिक पोजीशन पूछा जाता है आपके एग्जाम में, ठीक है। तो Giardia का जो क्लासिफिकेशन है या जो सिस्टमेटिक पोजीशन है वो किस तरीके से आपको लिखना है उसको समझिए। तो सबसे पहले आप इसके किंगडम के बारे में बात करेंगे, तो किंगडम इसका क्या हो जाएगा? प्रोटिस्टा, ठीक है, किंगडम प्रोटिस्टा हो जाएगा, राइट। फाइलम की बात करेंगे तो फाइलम इसका क्या हो जाएगा? प्रोटोजोआ। फाइलम क्या हो जाएगा बच्चों? प्रोटोजोआ। सब फाइलम की बात करेंगे तो सब फाइलम इसका जाएगा सार्कोमस्टिगोफोरा। क्या जाएगा? सार्कोमस्टिगोफोरा। वहीं पर अगर अपन लोग सुपर क्लास की बात करें तो सुपर क्लास हो जाएगी मस्टिगोफोरा। सुपर क्लास क्या हो जाएगी इसकी? मस्टिगोफोरा। और इसकी जो क्लास होगी वो क्या कहलाएगी? जू मस्टिगोफोरा। जू कहने का मतलब जाहिर सी बात है ये एनिमल से रिलेटेड है, प्रोटोजोन है, तो इसमें फ्लैजेला पाया जाएगा, जिस कारण ये क्या करेगा? लोकोमोशन की क्रिया को शो करेगा। और लोकोमोशन स्पेशल फॉर्म में कहां मिलता है? एनिमल्स में मिलता है। सो फार हम ये कह सकते हैं कि यहां पर जू लगाया गया है, क्यों? क्योंकि ये लोकोमोशन कर रहा है। तो जू मस्टिगोफोरा इसका क्या हो जाएगा? क्लास। और जो उसका ऑर्डर हो जाएगा वो हो जाएगा डिप्लोमोनेडिडा। क्या हो जाएगा? डिप्लोमोनेडिडा। फैमिली हो जाएगी हेक्सामिटिडी, एडी मतलब इसमें जो है ना एई शब्द आता है, हेक्सामिटिडी। और जीनस क्या हो जाएगा इसका? Giardia, जिसको हम लोग पढ़ ही रहे हैं। और स्पीशीज जो यहां पर स्पेशल फॉर्म में हम लोग देखेंगे वो कौन सी है? लैम्बलिया, ठीक है। तो Giardia lamblia जो है उसके बारे में हम लोगों को चर्चा करना है, इसके बारे में पढ़ना है। तो ये दो नंबर का क्वेश्चन <coughs> सॉरी आप लोगों के बीच में यहां पर आ गया, ठीक है। ये दो नंबर का क्वेश्चन आपके बीच में यहां पर सॉल्व हो गया। इसको याद कर लेना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मैं याद नहीं कराऊंगा आपको। सिस्टमेटिक ऐसे क्वेश्चन आ सकता है एक नंबर का, दो नंबर का, कि Giardia के या निम्न में से निम्न में से क्लासिफिकेशन को दीजिए, निम्न निम्नलिखित में से क्लासिफिकेशन को करिए। तो Giardia हो सकता है, वोचेरिया बनक्रफ्टाई हो सकता है, ठीक है। इससे पहले हम लोगों ने ट्रिपेनोसोमा पढ़ा, वो हो सकता है, बंदीगत बंदीगुद हो सकता है, बुद्धिगत, और आगे भी बहुत सारे ऐसे प्रोटोजोन या ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जिनके बारे में पढ़ना है हम लोगों को, ठीक है। उनका क्लासिफिकेशन एक दो नंबर में आता है। <clears throat> फिर हम इसके हैबिट और हैबिटेट के बारे में बात करेंगे, इसका स्वभाव और वासस्थान क्या है, ठीक है, हैबिट और हैबिटेट। तो देखिए लिखा हुआ है पहला पॉइंट, Giardia lamblia एक प्रकार का यूनिसेलुलर, कैसा होता है? यूनिसेलुलर कहना मतलब एक कोशिकीय, कॉमा एनएरोबिक मतलब अवायवीय, एनएरोबिक अवायवीय होता है, ठीक है। इसमें रेस्पिरेशन जो होता है वो एनएरोबिक टाइप से होता है, कॉमा फ्लैजिलेटेड that means इसमें फ्लैजिला पाया जाएगा, और ये क्या है, ये एक प्रोटोजोन है, ठीक है। तो Giardia lamblia एक प्रकार का unicellular, unicellular comma anaerobic comma flagellated protozoan होता है, जो ह्यूमन व अदर वर्टिब्रेट्स की स्मॉल इंटेस्टाइन के, स्मॉल इंटेस्टाइन के डुओडिनम भाग, स्मॉल इंटेस्टाइन का जो पहला भाग है डिओडिनम, ठीक है, उस भाग में एक एंडोपैरासाइट अंतः परजीवी के रूप में पाया जाता है। तो याद रखिएगा बच्चों कि यहां पर जो Giardia lamblia है, ठीक है, ये केवल और केवल एक ही होस्ट में अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट करता है, और वो होस्ट या तो ह्यूमन हो सकता है या तो और कोई जो वर्टिब्रेट है जिनके अंदर वर्टिब्रल कॉलम पाई जाती है, बहुत सारे ऐसे कॉर्डेट है यार जिनके अंदर वर्टिब्रल कॉलम पाई जा रही है, है ना, तो उनकी स्मॉल इंटेस्टाइन के ड्यूोडेनम भाग में एंडोपैरासाइट के रूप में पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, Giardia का इंफेक्शन एडल्ट की कंपैरिजन में चाइल्ड्स में अधिक रूप से होता है। तो जो Giardia का इंफेक्शन है, जो एडल्ट है उनके कंपैरिजन में जो बच्चे हैं उनमें ज्यादा होता है। क्यों बच्चों में क्यों ज्यादा होता है, एडल्ट में क्यों कम होता है? तो भैया बच्चों में इसलिए ज्यादा होता है क्योंकि बच्चे जो होते हैं वो बहुत कम हैंड वॉश करके खाना पीना खाते हैं, है ना, और जो बड़े होते हैं, जो एडल्ट होते हैं, वो तो बिना हाथ धोए खाना नहीं खाते हैं, सफाई का ध्यान रखते हैं, बच्चे मिट्टी में भी खेलते हैं। तो ये जो प्रोटोजोन है ना, ये स्किन के ऊपर आ जाता है और बच्चे गंदी से नहीं, कंटामिनेटेड फूड को अगर वो लेते हैं, ठीक है, इन्फेक्टेड फूड या गंदा हाथ है, हाथ आपने वॉश नहीं किया अच्छे से, या कोई सब्जी या फल लेकर के आया आपने वॉश नहीं किया अच्छे से, उसको खाने से क्या होगा, ये प्रोटोजोन आपके इंटेस्टाइन में चला जाता है, बराबर। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, Giardia की प्रत्येक सेल के पोस्टीरियर एंड, यानी कि जो Giardia का प्रत्येक सेल है उसका जो पोस्टीरियर एंड है, पिछला भाग है, ठीक है, पर एक लॉन्ग फ्लैजिला अरेंज रहता है, जिसकी प्रेजेंस के कारण Giardia को सामान्यतः, जिसकी प्रेजेंट के कारण Giardia को normally grand old man of intestine. तो क्वेश्चन एक यहां पर देखिए ऑब्जेक्टिव बन गया कि स्मॉल इंटेस्टाइन का ग्रैंड ओल्ड मैन कौन है, तो Giardia. तो grand old man of intestine are called Giardia, ठीक है, कहते हैं। नेक्स्ट वन देखिए लिखा, ह्यूमन में Giardia अपने इंफेक्शन के कारण, ठीक है, एक प्रकार का डायरिया प्रोड्यूस करता है, एक प्रकार का डायरिया प्रोड्यूस करता है। इसमें काफी तेजी से पेन, डायरिया क्या होता है, इसमें पेन होता है, लूज मोशंस होना स्टार्ट हो जाता है, डायरिया हो जाता है। तो सिर्फ अमीबा के कारण ही डायरिया नहीं होता, Giardia के कारण भी डायरिया हो सकता है, राइट।
अब हम बात करेंगे इसके स्ट्रक्चर की। तो भैया इसका स्ट्रक्चर कैसा है, तो हेडिंग डाल दो structure of giardia. देखो एक ही वीडियो में सारा कंटेंट मैं अपलोड कर दिया हूं, यहाँ पे सारा कंटेंट डाल के आपको पढ़ा देना, एक ही लेक्चर में आपका Giardia कंप्लीट, ठीक है। अभी कितना भी बड़ा लेक्चर हो जाए, हर एक ऑर्गेनिज्म को अब मैं कोशिश करूंगा एक ही लेक्चर में प्रोवाइड करा दूं, ठीक है। अब देखिए पहला पॉइंट यहां पर लिखा हुआ है, Giardia एक यूनिसेलुलर कॉमा पैरासाइट प्रोटोजोन होता है जिसकी बॉडी लगभग 10 से 18 माइक्रोन लंबी व पियर शेप होती है, ठीक है, 10 से 18 माइक्रोन लंबी व पियर शेप होती है, जिसकी डोर्सल सरफेस कॉन्वेक्स शेप, जिसकी डोर्सल सरफेस कॉन्वेक्स शेप तथा वेंट्रल सरफेस लगभग फ्लैट होती है, जिसकी डोर्सल सरफेस, जिसकी डोर्सल सरफेस कॉन्वेक्स शेप की तथा वेंट्रल सरफेस लगभग फ्लैट होती है, लगभग चपटी होती है, इस बात को याद रखिए, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, Giardia के बॉडी के वेंट्रल या वेंट्रो एंटीरियर, Giardia के बॉडी के, Giardia के बॉडी के वेंट्रो एंटीरियर एंड की ओर, ठीक है, वेंट्रो एंटीरियर एंड की ओर एक सक्सेशन ग्रूव पाया जाता है। इसकी जो बॉडी है, इसकी जो बॉडी है उसका जो एंड, वेंट्रो एंटीरियर एंड है, Giardia की जो बॉडी है उसका जो वेंट्रो एंटीरियर एंड है वहां पर क्या पाया जा रहा है, एक सक्शन पाया जा रहा है, एक छिद्र पाया जा रहा है, ठीक है। वेंट्रो एंटीरियर एंड की तरफ एक क्या पाया जा रहा है, ग्रूव पाया जा रहा है, सक्शन ग्रूव पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, Giardia की प्रत्येक सेल बाइन्यूक्लिएटेड होती है। Giardia की प्रत्येक सेल कैसी होती है, बाइन्यूक्लिएटेड, इसमें दो न्यूक्लियस पाए जाते हैं तथा सेल की सरफेस पर चार जोड़ी फ्लैजेला अरेंज रहते हैं, तथा इसकी सेल की सरफेस पर कितने, चार जोड़ी फ्लैजेला अरेंज रहते हैं। देखो flagella one two three and four, one two three four, ठीक है। और इन सभी फ्लैजेला का नाम है तो एंटीरियर लेटरल फ्लैजेला, ठीक है, एंटीरियर लेटरल फ्लैजेला। दूसरा कौन सा है आपका, दूसरा है पोस्टीरियर लेटरल फ्लैजेला। एक तो है एंटीरियर लेटरल फ्लैजेला, दूसरा पोस्टीरियर लेटरल फ्लैजेला, ठीक है। वेंट्रल फ्लैजेलम, इसको हम क्या बोलेंगे, ventral flagellum. Caudal basal granule नीचे की तरफ होता है, और आपका कौन सा होता है यहां पर, एंटीरियर, पोस्टीरियर और वेंट्रल, वेंट्रल फ्लैजेलम, ठीक है, वेंट्रल फ्लैजेलम दो है यहां पर, राइट।
तो देखिए मैंने बताया यहाँ पर क्या लिखा है, इनमें anterior flagella, posterior flagella, ventral flagella व कॉडल फ्लैजिला के रूप में अरेंज रहते हैं। इसमें क्या होता है, कॉडल फ्लैजिला के रूप में क्या होता है, अरेंज रहता है। तो कॉडल ग्रेन्यूल्स के पास में कॉडल फ्लैजिला यहाँ पर अरेंज है, निकले हुए हैं, और ये एंटीरियर लेटरल फ्लैजिला, यहाँ पर ये एंटीरियर लेटरल फ्लैजिला है, ये पोस्टीरियर लेटरल फ्लैजिला है, और ये caudal flagella, caudal basal granule से यहाँ पर क्या निकले, कॉडल, ये कॉडल फ्लैजिलम निकले होते हैं। तो कितने प्रकार के हो गए, चार प्रकार के, ठीक है, ये चार प्रकार के फ्लैजिला पाए जा रहे हैं यहाँ पर, राइट। आगे देखिए लिखा हुआ है Giardia सामान्यतः बाइनरी फिशन मेथड द्वारा रिप्रोडक्शन करता है। ये केवल और केवल बाइनरी फिशन मेथड द्वारा ही क्या करता है, अपने जनन को, अपने रिप्रोडक्शन को कराता है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है ह्यूमन की स्मॉल इंटेस्टाइन में पाए जाने वाले अमीनो एसिड, ह्यूमन की स्मॉल इंटेस्टाइन में पाए जाने वाले अमीनो एसिड, अब जाहिर सी बात है डाइजेशन के बाद में जो अमीनो एसिड्स होगा उसको तोड़ दिया जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन में, और वहां पर जो स्मॉल इंटेस्टाइन में अमीनो अमीनो एसिड्स हैं, प्रोटीन्स हैं, विटामिन्स हैं, इन सबको या प्रोटोजोन अपने फूड के रूप में क्या करता है, ऑब्टेन करता है, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है ह्यूमन की स्मॉल इंटेस्टाइन से न्यूट्रिशन ऑब्टेन करने तथा स्मॉल इंटेस्टाइन को लगातार हार्मफुल पहुंचाने के कारण Giardia का इंफेक्शन होने पर इन्फेक्टेड पर्सन, इन्फेक्टेड पर्सन में इंटेस्टाइनल डायरिया के सिम्टम्स प्रकट हो जाते हैं। इंटेस्टाइनल डायरिया के सिम्टम क्या हो जाते हैं, प्रकट हो जाते हैं। और यहां पर ये Giardia का क्या बना हुआ है, एक स्ट्रक्चर बना हुआ है। ये फिगर किसका है, ये फिगर है Giardia साहब का, ठीक है, <clears throat> जिसमें आप देख रहे हैं यहाँ पर दो न्यूक्लियस पाए जा रहे हैं। ये क्या पाए जा रहे हैं, दो न्यूक्लियस पाए जा रहे हैं, साइटोप्लाज्म न्यूक्लियस बोला जाता है। ये साइटोप्लाज्म यहाँ पर भरा हुआ है और ये क्या है, न्यूक्लियस है, ये साइटोप्लाज्म है और ये न्यूक्लियस यहाँ पर है। ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं ये वाला, इसको हम लोग बोलते हैं राइजोप्लास्ट, ठीक है। और ये बेसल ग्रेन्यूल है, बेसल ग्रेन्यूल्स में यहाँ पर आप देख रहे हैं दो न्यूक्लियस पाए जा रहे हैं और दोनों न्यूक्लियस के अंदर न्यूक्लियोलस प्रेजेंट है, ठीक है। ये लेटरल शील्ड है और यहां पर एक इसके एक्सियल एंड पर एक्सोस्टाइल पाया जाता है, एक्सियल रीजन पर, एक्सियल रीजन पर एक्सोस्टाइल पाया जा रहा है, ठीक है, एक्सोस्टाइल पाया जा रहा है, जिसमें आप देख रहे हैं यहां से इस रीजन से फोर फ्लैजिला डेवलप हुए हैं, ठीक है, ये फोर फ्लैजिला डेवलप हुए हैं, जिसमें आपका एंटीरियर लेटरल फ्लैजिलम है, दूसरा है पोस्टीरियर लेटरल फ्लैजिलम और तीसरा यहां पर है वेंट्रल फ्लैजिलम, वेंट्रल फ्लैजिलम इस तरीके से निकला हुआ है ये वेंट्रल फ्लैजिलम। और यहां पर ये आप देख रहे हैं ये क्या है, कॉडल फ्लैजिलम, ये क्या है, कॉडल फ्लैजिलम।
तो यहां पर पूरा शील्ड बना हुआ है, ठीक। अब हम बात करेंगे इसकी लाइफ साइकिल के बारे में, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है life cycle of Giardia. Heading डाल दो सभी लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है लाइफ साइकिल ऑफ Giardia, कैसे इसकी लाइफ साइकिल होती है उसके बारे में समझना है। तो देखिए पहला पॉइंट यहां पर लिखा हुआ है, Giardia एक मोनोजेनेटिक एंडोपैरासाइट होता है। मोनोजेनेटिक एंडोपैरासाइट कहने का मतलब क्या होता है, ये केवल और केवल अपनी लाइफ साइकिल को एक ही होस्ट के अंदर कंप्लीट करता है। लिखा हुआ है अर्थात यह अपनी लाइफ साइकिल को केवल एक ही होस्ट पर रहकर कंप्लीट करता है, ठीक है। और वो होस्ट कौन है, ह्यूमन है या तो अदर, या तो क्या है, अदर वर्टिब्रेट्स, अदर वर्टिब्रेट्स होंगे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, Giardia ki life cycle में दो फेज पाई जाती हैं। कितनी फेज पाई जा रही हैं? दो फेज पाई जाती हैं, जिसे इसकी एक फेज कहलाती है ट्रोफोजाइट और दूसरी फेज कहलाती है सिस्ट फेज, ठीक है। ट्रोफोजाइट फेज जो होती है वो फीडिंग फेज कहलाती है। तो देखिए लिखा हुआ है ट्रोफोजाइट इसकी फीडिंग फेज होती है तथा सिस्ट फेज इसकी इन्फेक्टेड फेज होती है। तो ये वाली जो है ना, ये क्या कहला रही है, फीडिंग फेज, फीडिंग फेज, और सिस्ट वाली जो है ये इंफेक्शन को कॉज करती है, that is called infective या इन्फेक्टेड फेज, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट पॉइंट, Giardia का इंफेक्शन ह्यूमन में कंटामिनेटेड हैंड यानी कि उनके जो इन्फेक्टेड गंदे हाथ हैं उसके द्वारा कंटामिनेटेड वाटर, कंटामिनेटेड फूड से होता है। इसको ग्रहण करने, इसके इंजेशन से होता है, जिसके इंजेशन से, जिसके इंजेशन मतलब अंतर्ग्रहण से यह पैरासाइट ह्यूमन के स्टमक में व स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुंच जाता है तथा यहां पर यह सिस्ट एसिडिक पीएच के कारण, अब जो सिस्ट इसके ऊपर चारों तरफ जमी हुई है वो क्या कहलाएगी, वो सिस्ट क्या करेगी, एसिडिक पीएच के कारण डिसॉल्व हो जाती है, ठीक है। एसिडिक पीएच के कारण अपनी वाल को बस्ट कर देती है, जिसके कारण दो ट्रोफोजाइट रिलीज हो जाते हैं, ठीक है। जिसके कारण क्या होते हैं, दो ट्रोफोजाइट स्मॉल इंटेस्टाइन में या स्टमक में रिलीज होते हैं। अब देखिए लिखा हुआ है प्रत्येक ट्रोफोजाइट बाइनरी फिशन के कारण काफी तेजी से मल्टीप्लिकेशन करता है। हर एक ट्रोफोजाइट, हर एक ट्रोफोजाइट यानी दो ट्रोफोजाइट हैं तो दोनों ट्रोफोजाइट बहुत तेजी से, बहुत तेजी से क्या करेंगे, बाइनरी फिशन को कॉज करेंगे। और बाइनरी फिशन कहने का मतलब क्या होता है, बीच से ये डिवाइड होंगे, ठीक है, बाइनरी फिशन को करते हैं। तथा यह ट्रोफोजॉइड्स अपने वेंट्रल सकर्स के कारण स्मॉल इंटेस्टाइन की वॉल से अटैच हो जाते हैं और इनमें जो वेंट्रल सकर्स पाए जा रहे हैं उनसे ये स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या हो गए, अटैच हो जाते हैं तथा Giardia का इंफेक्शन प्रोड्यूस हो जाता है। और Giardia का इंफेक्शन क्या होता है, प्रोड्यूस हो जाता है।
नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है कुछ ट्रोफोजाइट। अब कुछ ऐसे भी ट्रोफोजाइट होते हैं जो लार्ज इंटेस्टाइन में चले जाते हैं, सारे के सारे ट्रोफोजाइट यहां पर नहीं जुड़ते हैं, ना अटैच हो पाते हैं बाइनरी फिशन के द्वारा। कुछ ट्रोफोजाइट लार्ज इंटेस्टाइन में चले गए, ठीक है, तो कुछ ट्रोफोजाइट लार्ज इंटेस्टाइन में चले जाते हैं, जहां पर इन ट्रोफोजाइट में 15 घंटों के अंदर, 15 घंटों के अंदर क्या होता है, इंसिस्टमेंट, that means encyst, cyst का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है, सिस्ट का फॉर्मेशन हो जाता है। तथा इस ट्रोफोजॉइट के सिस्ट में, तथा इस ट्रोफोजॉइट के सिस्ट में चेंज होने के बाद इसमें न्यूक्लियर डिवीजन के दौरान 2 से 4 न्यूक्लियस को प्रोड्यूस करता है, जिसे हम क्या कहते हैं, क्वाट्री न्यूक्लिएटेड मैच्योर सिस्ट कहते हैं, क्वाट्री न्यूक्लिएटेड मैच्योर सिस्ट कहते हैं। अब यह सिस्ट इंफेक्टेड पर्सन की बॉडी के बाहर फीशियल या फीशियल मैटर या फीसेस के द्वारा, स्टूल के द्वारा, ठीक है, एक्सक्रीट कर दिए जाते हैं तथा यह सिस्ट अगेन अपनी लाइफ साइकिल को स्टार्ट करने के लिए फुल्ली एडेप्टेड होते हैं। बस इतनी सी बात है, ये बाहर निकल जाएंगे और ये अगेन क्या करेंगे, किसी दूसरे इन्फेक्टेड, किसी दूसरे हेल्दी पर्सन को इन्फेक्ट करेंगे अगर उसने किसी भी प्रकार का कंटामिनेटेड फूड को ग्रहण किया होगा तो। ठीक, ये इसकी लाइफ साइकिल है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये जो फूड हमारे पास में है ये कैसा है, कंटामिनेटेड फूड है, ठीक है, कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर है। अगर आप इसको इंजेशन के माध्यम से इंजेस्ट करते हैं, इंटेक करते हैं, तो ये आपके माउथ से होकर के कहां आ जाएगा, स्टमक में, और स्टमक में आकर के स्मॉल इंटेस्टाइन में, स्मॉल इंटेस्टाइन में या स्टमक में इसका पीएच ज्यादा होने के कारण एसिडिक पीएच होता है। कैसा होता है, एसिडिक पीएच होता है, जिस कारण इसकी सिस्ट क्या हो जाती है, बस्ट हो जाती है और दो ट्रोफोजोइट क्या होंगे, रिलीज हो जाएंगे। दो ट्रोफोजोइट क्या होते हैं बच्चों, रिलीज हो जाते हैं। जैसे ही ट्रोफोजोइट रिलीज होंगे इस स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर, इनके अंदर बहुत जल्दी और बहुत तेजी से क्या होता है, बाइनरी फिशन होता है। बाइनरी फिशन होने के कारण, बाइनरी फिशन होने के कारण ये बहुत ज्यादा नंबर में प्रोड्यूस हो जाते हैं, मल्टीप्लीकेशन करते रहते हैं। मल्टीप्लीकेशन ऑफ, देखो यहां पर लिखा हुआ है मल्टीप्लीकेशन ऑफ Giardia, बहुत ज्यादा मल्टीप्लीकेशन किया और मेनी नंबर्स में क्या होते हैं, Giardia के प्रोटोजोन बन गए, जिसमें से कुछ जो Giardia होंगे उसमें जो सकर्स पाए जा रहे हैं वेंट्रल सरफेस पर, उसके कारण ही क्या करेंगे, स्मॉल इंटेस्टाइन में अटैच हो जाएंगे। लेकिन कुछ ऐसे होंगे जो लार्ज इंटेस्टाइन में चले जाते हैं, कुछ ऐसे होंगे जो कहां चले जाएंगे, लार्ज इंटेस्टाइन में चले जाएंगे। और 15 घंटों के बाद में, 15 घंटों के बाद में आप देखेंगे इसके चारों तरफ सिस्ट का क्या हो जाता है बच्चों, फॉर्मेशन हो जाता है। तो यहां पर लिखा है cyst again Cyst form again life cycle start, ठीक है। अभी लाइफ साइकिल स्टार्ट करेगी, इंसिस्टमेंट का फॉर्मेशन हुआ और ये क्या करेगा, कंटामिनेटेड फूड में, वाटर में जाकर के पहुंचेगा किसी कारण, हवा के कारण या मिट्टी के कारण। अब जाहिर सी बात, स्टूल को अगर, अ, किसी पेशेंट ने, Giardia के पेशेंट ने बाहर कहीं एक्सक्रीट किया, खेतों में या तालाब के किनारे या ऐसी जगह पर जहाँ से, जहाँ पर ह्यूमन हैबिटेट्स पाया जा रहा है, वहाँ पर अगर ये एक्सक्रीट करेगा जाकर के अपने स्टूल को, तो डेफिनेटली क्या होगा, डैम श्योर क्या होगा कि धीरे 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 वो स्टूल जो होगा डिकम्पोज किया जाएगा, मिट्टी में मिल जाएगा और वो धीरे धीरे स्प्रेड हो जाएगा एयर के कारण, ठीक है। या खेत में अगर वो कहीं पर गया है, ठीक है, लैंड्स पर कहीं पर गया है, अ, एक्सक्रीट करने के लिए, तो वहाँ पर जो क्रॉप इंप्रूवमेंट हुआ है, क्रॉप यील्ड हुआ है, उसमें ये जाकर के बैठ जाएगा या अटैच हो जाएगा। और किसी खेत में कोई व्यक्ति काम कर रहा है, उसको खीरा खाने का मन हुआ, उसने तोड़ा और बस ऐसे पोछा और खा लिया, ठीक है। तो पोछने से ख़त्म नहीं होता है, पोछने से क्या होगा, ये बॉडी के स्किन में या कहीं ना कहीं लगी जाएगा। और कंटेमिनेटेड फूड कहने का मतलब यही है, है ना, कि इन्फेक्टेड फूड को आपने खा लिया, जिस कारण ये आपकी बॉडी के अंदर चला जाएगा और आप इन्फेक्टेड हो जाएंगे Giardia के द्वारा। देखो इसका कोई बहुत बड़ा रूल नहीं है, ना ही बहुत दिक्कत करता है, ना ही डेथ होती है, लेकिन ये है कि पेनफुल रीज़न है और अगर आप अच्छे से नहीं करते हैं इसका ट्रीटमेंट तो ऑफकोर्स कोई भी बीमारी हो अगर ट्रीटमेंट अच्छे से नहीं होता है तो डेथ तो पक्की ही है। खैर यहाँ पर समझो, अब हम इसकी पैथोजेनिसिटी की बात करेंगे, ठीक है, पैथोजेनिसिटी की बात करेंगे, रोगजनकता की बात करेंगे कि इसमें रोगजनकता कैसे देखी गई है या होती है। तो देखिए पहला पॉइंट लिखा हुआ है Giardia ह्यूमन की, Giardia ह्यूमन की स्मॉल इंटेस्टाइन में एंडोपैरासाइट के रूप में पाया जाता है। Giardia ह्यूमन की स्मॉल इंटेस्टाइन में एंडोपैरासाइट के रूप में पाया जाता है, पहली बात। इसका इन्फेक्शन कैसे होता है, कंटामिनेटेड फूड वाटर के यूज करने से होता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, सामान्यतः किसी इन्फेक्टेड पर्सन का फेशियल मैटर यानी कि स्टूल इन्फेक्टेड होता है, ठीक है। इन्फेक्टेड पर्सन का क्या होगा, फेशियल मैटर भी इन्फेक्टेड होता है, जिसके स्टूल में Giardia की, Giardia की सिस्ट पाई जाती हैं, ठीक है, जो ह्यूमन की स्मॉल इंटेस्टाइन में इन्फेक्शन को ट्रोफोजॉइट के रूप में फैलाता है, ठीक है। ये सिस्ट क्या करता है, ह्यूमन की स्मॉल इंटेस्टाइन में इन्फेक्शन को ट्रोफोजॉइट के रूप में फैलाता है। नेक्स्ट वन देखिए लिखा हुआ है Giardia एक मोनोजेनेटिक एंडोपैरासाइट होता है जिसकी लाइफ साइकिल एक ही होस्ट यानी कि मैन पर दो फॉर्म में कंप्लीट होती है, एक तो ट्रोफोजाइट के रूप में और दूसरी सिस्ट के रूप में, जिसे हम क्या कहते हैं, ट्रोफोजॉइट और सिस्ट। तो याद रखिएगा ये पूछा जाता है, बस यहीं से एक क्वेश्चन आएगा कि ट्रोफोजॉइट के क्या कौन सी स्टेज है Giardia की और सिस्ट कौन सी स्टेज है। तो ट्रोफोजॉइट फीडिंग स्टेज है, ये खाना पीना खाती है, और सिस्ट क्या है, ये एक इन्फेक्शन स्टेज, इन्फेक्टिव स्टेज होती है जो कि किसी दूसरे पर्सन के अंदर जाकर के पहुंच करके उसको इन्फेक्ट करेगी।
नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, ट्रोफोजॉइट Giardia की फीडिंग स्टेज होती है तथा सिस्ट इसकी इन्फेक्टेड स्टेज या पैथोजेनिक, पैथोजेनिक फॉर्म होती है, राइट। इन्फेक्शन कैसे हो रहा है, तो Giardia का इन्फेक्शन मोस्ट या मॉइस्ट इन्वायरमेंट में, मॉइस्ट इन्वायरमेंट में तेजी के साथ फैलता है तथा एडल्ट ह्यूमन में यह स्किन के कांटेक्ट में आने के बाद माउथ के द्वारा स्टमक व इंटेस्टाइन में पहुंचकर इन्फेक्शन को प्रोड्यूस करता है। अब हम बात करेंगे इसके सिम्टम्स की। अगर मान लो किसी पर्सन को या पेशेंट को Giardia का इन्फेक्शन हुआ है तो सिम्टम क्या आपको दिखेंगे? तो शुरुआती दौर में तो सिम्टम्स दिखाई नहीं देते हैं। देखो लिखा हुआ है ह्यूमन में Giardia के इन्फेक्शन के कोई स्पष्ट सिम्टम नहीं है या नहीं होते हैं, लेकिन इन्फेक्शन होने के दो दिन के बाद, इन्फेक्शन होने के दो दिन के बाद इसके सिम्टम्स नॉर्मल फॉर्म में शो होने लगते हैं। जैसे Giardia का इन्फेक्शन होने पर प्रोड्यूस होने वाले कुछ normal symptoms, for example abdominal pain, पेट में बहुत दर्द होगा, डायरिया हो जाएगा, नोजिया हो जाएगा और क्रैम्प्स हो जाएंगी, ऐंठन बहुत ज़्यादा मचेगी, हेडेक होगा, सर में दर्द होने लगता है और वीकनेस आपको महसूस होने लगती है, ठीक है, रूप में शो होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है इन्फेक्शन स्टार्ट होने के दो से छह हफ्तों के बाद। अब यहां पर खास बात, इन्फेक्शन स्टार्ट होने के दो से छह हफ्तों के बाद, ठीक है, यह सिम्टम ऑटोमेटिक समाप्त हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं, ठीक है, लेकिन बाद में फिर ये शुरू हो जाते हैं। Giardia का सही रूप से ट्रीटमेंट ना होने के कारण यह ऑल सिम्टम्स इन्फेक्टेड पर्सन में लॉन्ग टाइम तक शो होते रहते हैं। दो से छह हफ्तों के बाद में आप ठीक हुए, खाना पीना सही खाने लगे, सब कुछ सही हो गया, फिर अगेन अचानक से एक दिन पता चला फिर आपके ऐंठन मचने लगी, मरोड़ होने लगी और डायरिया हो गया, आंव निकल रही है और स्टूल के साथ में ब्लड भी आ रहा है, तो दिक्कत होने लगता है, फिर बहुत ज्यादा इन्फेक्शन हो जाता है। तो ट्रीटमेंट अगर इसका सही रूप से और सही समय पर नहीं लिया गया तो ये सिम्टम्स लंबे समय तक शो होते रहते हैं। किसी पर्सन में Giardia का इन्फेक्शन होने पर यह स्टेज जियार्डियासिस कहलाती है। इन्फेक्शन की क्या कहलाती है? जियार्डियासिस स्टेज कहलाती है। अब देखिए खास बात यहां पर लिखी हुई है, किसी इन्फेक्टेड पर्सन में यदि Giardia का इन्फेक्शन लंबे समय तक रहता है तो इस पर्सन की स्मॉल इंटेस्टाइन की इनर सरफेस पर पाई जाने वाली विलाई और माइक्रोविलाई ये क्या हो जाती है? खत्म हो जाती है, ठीक है, नष्ट हो जाती हैं तथा स्मॉल इंटेस्टाइन की इनर सरफेस लगभग फ्लैट हो जाती है। अब जब चपटी हो जाएगी, माइक्रोविलाई और विलाई रहेंगी नहीं, तो आप जो भी खाओगे पियोगे वो एब्जॉर्ब हो ही नहीं पाएगा आपके बॉडी के लिए। जब एब्जॉर्ब नहीं हो पाएगा तो क्या होगा, आप कमजोर हो जाएंगे, वीक हो जाएंगे और एक दिन उस पेशेंट की मृत्यु हो जाएगी।
एवं इनमें डाइजेस्टेड फूड मटेरियल का एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाता है, ठीक है। फूड के एब्जॉर्ब ना हो पाने के कारण इन्फेक्टेड पर्सन में लगातार रूप से डायरिया, डिहाइड्रेशन, वेट लॉस होने लगता है, ठीक है। नॉर्मली Giardia घातक नहीं है, लेकिन सही रूप से ट्रीटमेंट ना लेने पर इन्फेक्टेड पर्सन ठीक, सही रूप से ट्रीटमेंट लेने पर इन्फेक्शन इन्फेक्टेड पर्सन ठीक हो जाते हैं, लेकिन अगर सही रूप से ट्रीटमेंट नहीं लिया तो इन्फेक्टेड पर्सन मर जाते हैं। <laughs> ठीक है, अब हम बात करेंगे इसके प्रिवेंशन एंड ट्रीटमेंट की। भाई इसको हम कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं और इसका हम ट्रीटमेंट कैसे कर सकते हैं, है ना। तो देखिए पहला पॉइंट लिखा हुआ है, ह्यूमन में Giardia का इन्फेक्शन स्वच्छता की कमी, लेक ऑफ हाइजीन, ठीक है, के कारण होता है। अगर आप स्वच्छता की कमी को बरतेंगे तो दिक्कत हो जाएगी। अतः क्लीन कंडीशन में Giardia का इन्फेक्शन से बचाव किया जा सकता है। दूसरा, मोस्ट ऑफ कंडीशंस में Giardia का इन्फेक्शन कंटामिनेटेड वाटर के कारण होता है। अगर आप कहीं आ, मतलब बाहर जा रहे हैं या बाहर गए हैं और कहीं किसी ठेले पे आपने टिक्की खा ली, बतासे खा लिए, समोसे खा लिए, फर्क नहीं पड़ता, डजेंट मैटर, आप खाएं। मैं उनकी आ, जो है ना पब्लिसिटी नहीं कर रहा हूँ, ना ही मैं उनका विरोध कर रहा हूँ जो बेचारे बना के खाते हैं डेली के, लेकिन आप थोड़ा सा इस बात को ध्यान रखें कि वहां पर जो उन्होंने पानी भर के रखा है उसको ना पिए। आप एक बोतल खरीद लो, वो पी लो, खाना पीना खा लो उनका, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि वो तो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस के ऊपर पकाया गया है खाना, कोई दिक्कत नहीं है, वहां पर तो कुछ नहीं बचा। लेकिन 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 खास बात क्या है कि जो पानी वहां पर है वो ना पिए, या आसपास वहां पर जो नल लगा हुआ है खेत में, या जहां पर आप किनारे खड़े होकर के खा रहे हैं, आसपास नाला वाला है वहां खा रहे हैं, तो दिक्कत है। और गर्म चीज ही खाएं, ऐसा नहीं कि काफी समय से रखी हुई है किसी ठेले पे टिक्की समोसा बतासा, फिलहाल तो इन सब चीज़ों को अवॉइड करें, लेकिन फिर भी मन नहीं मानता है तो आप खा भी सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, लेकिन सही तरीके से। अतः अतः ह्यूमन के द्वारा यूज किया जाने वाला वाटर प्योर एंड ड्रिंकिंग होना चाहिए। थर्ड, किसी पर्सन में Giardia के इंफेक्शन के इनिशियल सिम्टम्स दिखने पर, समझिए किसी पर्सन में Giardia के इंफेक्शन के इनिशियल सिम्टम सिम्टम्स दिखने पर, अगर मान लो Giardia का कोई इनिशियल सिम्टम्स देखने को मिल रहा है, शुरुआती सिम्टम्स देखने को मिल रहा है, दिखने पर इसका तुरंत ट्रीटमेंट किया जाना चाहिए तथा मेनली इन्फेक्टेड पर्सन को एंटीबायोटिक, फॉर एग्जांपल कौन सी, क्लोरोक्वीन, एक एंटीबायोटिक का नाम है क्लोरोक्वीन आदि का यूज किया जाना चाहिए, जिससे क्या होगा, Giardia जो होगा या जो होगा Giardia जो स्मॉल इंटेस्टाइन में आपके अटैच है वो वहां पर उसका अटैचमेंट लूज कर दिया जाएगा, चिकनी कर दी जाएगी स्मॉल इंटेस्टाइन, जिससे वो बाहर आ जाएंगे और आपका इन्फेक्शन, आपको इन्फेक्शन होने से बच जाएगा। तो बच्चों ये हमारा Giardia का कंप्लीट लेक्चर कंप्लीट होता है, जिसमें हम लोगों ने इसके क्लासिफिकेशन को देखा, हैबिट हैबिटेट को देखा, लाइफ साइकिल को देखा, पैथोजेनेसिटी को देखा, सिम्टम्स भी देखे, प्रिवेंशन कैसे करें और ट्रीटमेंट कैसे करें, ये भी हम लोगों ने Giardia के बारे में पूरा समझ लिया। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा, और अगर समझ में आया है तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, अपने तक ही मत रखो, देखो, शेयर करो, और चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर लो, बेल आइकन दबा लो, जो भी वीडियो पड़ेगा वो मिलेगा। टेलीग्राम में नहीं जुड़े हो तो जाकर के जुड़ जाओ, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। नहीं आप डिस्क्रिप्शन के लिंक से जुड़ पा रहे हैं तो आप अपने मोबाइल में सर्च करिए टेलीग्राम, गूगल प्ले स्टोर से लोड करो, फिर टेलीग्राम में अपनी आईडी बनाओ, उसमें सर्च करो S R B S C classes, group में ज्वाइन कर जाओ, वहां पर पीडीएफ आपको मिलेगी। बहुत बहुत धन्यवाद।